नवंबर का महीना और नवंबर के महीने में कौन कौन सी सब्जियां लगाएं जो कि आपकी गरीबी को, आपके कर्ज को कर्ज मुक्त करने वाली सब्जियां नवंबर के महीने में लगाएं। सब्जियां लगाने का सही तरीका और सब्जियों को किस टाइप से लगाएं, कौन सी सब्जी लगाएं जो कि नवंबर के महीने में लगाएं और दिसंबर के महीने में अच्छा खासा मुनाफा हो। तो ऐसे में किसान भाई, आज हम अपनी वीडियो के माध्यम से आप लोगों को ऐसे ही 10 से 15 सब्जियों के नाम बताने वाले हैं जिससे लगा करके आप अपने कर्ज गरीबी से मुक्त करने वाली सब्जियां हैं, जो कि मात्र 30 से 35 दिनों में आपको गरीबी से मुक्त करने वाली सब्जियां हैं, जो कि मार्केट में लगातार इसके भाव बढ़ते ही जा रहे हैं। तो किसान भाइयों, अगर पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और हमारे किसान कृषि यंत्र JD Bhai के साथ जुड़ जाइएगा। तो किसान भाइयों, सबसे पहले हम देखते हैं कि मार्केट में क्या भाव चल रहा है। मार्केट में लगातार प्याज की भाव बढ़ रही है, टमाटर की भाव बढ़ रही है, गोभी की भाव बढ़ रही है, परवल की भाव बढ़ रही है, धनिया की भाव बढ़ रही है, लहसुन की भाव बढ़ रही है, साथ में आलू की भी भाव लगातार बढ़ती जा रही है। यानी कि आपके छोटे से छोटे सब्जी से लेकर के बड़ी सी बड़ी सब्जियों तक के दाम लगातार मार्केट में बढ़ रहे हैं। ऐसे में किसान भाई, आप नवंबर के महीनों में इन सब्जियों को लगा करके महीने के लाखों कमा सकते हैं। और साथ में कौन कौन सी सब्जियां हैं आप लोग नोट कर लीजिएगा, पूरे डिटेल्स में हम वीडियो में बताएंगे आपको। सबसे पहले नंबर पे हम बात करेंगे अभी टमाटर, यानी कि टमाटर एक ऐसा सीज़न का सब्जी है जो कि लगातार मार्केट पे भाव के भाव बढ़ता ही जा रहा है। पिछले कुछ समय 250 रुपये किलो टमाटर बिके थे, लेकिन अभी भी मार्केट में टमाटर का जो भाव है 50 रुपये के चल रहा है। इससे जल्द से जल्द आप टमाटर की खेती कर लीजिए। साथ में किसान भाई, आप टमाटर के साथ साथ फूल गोभी, पत्ता गोभी की सब्जी ज़रूर लगाइएगा, इससे ही बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। क्योंकि अभी आज की डेट में टुडे यानी कि 80 रुपये प्रति केजी के हिसाब से फूल गोभी बिक रही है और 60 रुपये पत्ता गोभी भी मार्केट में बिक रही है। मैं ये ओरिजिनल चीज़ें हैं जो कि मार्केट के भाव टू भाव मिल रहे हैं, तो आप इन सब्जियों को ज़रूर लगाइएगा। साथ में किसान भाई, आप बैगन की खेती ज़रूर कीजिएगा। बैगन की वैरायटी में अलग अलग प्रकार की वैरायटी आती है। बैगन ब्लैक बैगन आता है, वाइट बैगन आता है, गोल बैगन आता है। तो आप अधिकतर गोल बैगन की सब्जी ज़रूर लगाइएगा। गोल बैगन में क्या फ़ायदा लगता है भाई? गोल बैगन चोखे के लिए यानी कि चटनी के लिए बहुत इस्तेमाल करते हैं हमारे किसान भाई ये, और साथ में जो हमारे पब्लिक है उसे भी लोग बहुत ही मानते हैं। गोल बैगन को ज़्यादा लोग खरीदते हैं। ठंडी का महीना आ रहा है, पार्टियाँ साटियाँ होती रहती हैं, तो बैगन का भरता के लिए लोग बैगन, गोल वाला बैगन खरीदते हैं। और बैगन की प्राइस लगातार भी इसकी ही बढ़ रही है, 60 रुपये किलो आज मार्केट में बैगन मैंने देखा। तो यहाँ पे आपको लगातार मार्केट की प्राइस का घटती भी है तो यहाँ तक 20 से 30 रुपये किलो आपको मिलना ही मिलना है, चाहे बैगन की हो, चाहे गोभी हो, चाहे टमाटर की खेती हो। इसके साथ ही किसान भाई, इससे भी कम समय में अगर आपको प्रॉफिट कमाना है तो इसके लिए किसान भाइयों आप पालक की खेती कर लीजिए, लाल भाजी की खेती कर लीजिए, और हरी धनिया खेती कर लीजिए। साथ में किसान भाई हरे लहसुन की भी खेती कर सकते हैं, यानी कि लहसुन को आप लगाएंगे तो कम से कम 30 से 45 दिन में लहसुन का पुत्ती तैयार होता है, आप उसे मार्केट में जाके बेच सकते हैं नए लहसुन को लेकर के। इसका ही मांग मार्केट में बहुत ज़्यादा रहता है, तो आप इन सब्जियों को लगा सकते हैं। साथ में किसान भाई आप बीन्स की भी खेती कीजिए, परवल की खेती कर लीजिए। अगर आपके यहाँ का ज़मीन वायु जो है वो सही है तो वहाँ का आप क्या कहते हैं कि परवल की खेती कर सकते हैं। साथ में किसान भाई अभी तक आपने हरे मटर की खेती नहीं की है तो हरे मटर की खेती कर लीजिएगा। अभी मार्केट में हरे मटर की कीमत कम से कम 160 रुपये चल ही रही है। अभी फ़िलहाल ही मैंने मटर के कीमत के बारे में मार्केट से जानकारी लिया था तो वहाँ पे 160 रुपये किलो प्रति केजी के हिसाब से मार्केट में मिल रही है रिटेल के हिसाब से। तो यहाँ पे आप रिटेल के हिसाब से 160 रुपये बेच सकते हैं, थोक के हिसाब से भी आपको कम प्राइस में मिल जाता है। तो यहाँ आप मटर की खेती कर सकते हैं। तो किसान भाई इन सब्जियों के साथ साथ आप आलू की भी बीज लगा लीजिए। अगर आपके पास आलू के बीज अभी तक नहीं लगा है तो आलू के बीज लगाइए, इससे भी बहुत ही खास करके आपको फ़ायदा होने वाला है। किसान भाई आलू खेती भी अच्छी खासी खेती होती है, जिसे लोग काफ़ी पसंद भी करते हैं और काफ़ी समय तक, लंबा समय तक इसे आप बेच भी सकते हैं आलू और प्याज को। तो आलू के साथ साथ प्याज की भी खेती कीजिएगा, लहसुन की खेती कीजिएगा। ये सब्जियां जो हैं कि आप लहसुन, आलू और प्याज, इन सब्जियों को आप 365 दिन यानी पूरे साल भर बेच सकते हैं। स्टोर करके लगाते हैं, निकालते हैं, स्टोर कर लीजिएगा, स्टोर करिएगा आप लगातार साल भर इससे कमाई कर सकते हैं, अच्छा खासा मुनाफा होता है। किसान भाई इन सब्जियों को आप ज़रूर लगाइएगा। साथ में किसान भाई अगर आपके पास और भी कोई जगह है, लगता है कि इसके साथ क्या क्या लगाए, तो आप आलू के मेड़ों पे, प्याज की मेड़ों पे और लहसुन के मेड़ों पे मूली की भी खेती कर लीजिएगा। धनिया के मेड़े पर मूली खेती कर लीजिएगा, साग के मेड़े पे मूली खेती कीजिएगा। मूली की खेती से भी लाखों रुपए आप कमा सकते हैं महीने के। मूली भी आपको 30 से 35 दिन में तैयार हो जाती है। ये सब सब्जियां आपको ज़्यादा समय नहीं लेंगी, कम समय में अच्छा मुनाफा देती हैं। तो इन सब्जियों को आप नवंबर के महीने में लगा करके दिसंबर के महीने में अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। फिलहाल ये कुछ सब्जियां थी जो मैंने आज की वीडियो में बताया आप लोगों को। तो हमें उम्मीद है कि आप इन सब्जियों के बारे में थोड़ा डिटेल में ज़रूर जानिएगा और इन सब्जियों को अपने जलवायु यानी कि अपने खेत के हिसाब से ज़रूर लगाइएगा और इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। फिलहाल बस इतना ही, मिलते हैं किसी नए कृषि जानकारियों के साथ। के लिए जुड़े रहिएगा हमारे चैनल के साथ। वीडियो पर वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, भाई को सपोर्ट कीजिएगा, क्योंकि कृषि से जुड़ी हर जानकारी मैं आपके लिए लेकर के अपने चैनल के माध्यम से आते रहता हूँ। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तो जुड़े रहिएगा हमारे चैनल के साथ। तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान।